नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी के चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक नई जानकारी लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं फाइब्रॉयड यानी कि रसौली का घरेलू इलाज। फाइब्रॉयड यानी कि रसौली, इसे ट्यूमर भी कहते हैं। रसौली ऐसी गांठें होती हैं जो महिलाओं के गर्भाशय में या उसके आसपास पनपती हैं। इसके कारण बांझपन का खतरा होने की आशंका रहती है। वैसे तो 16 से 50 साल की महिलाएं कभी भी इस बीमारी की चपेट में आ सकती हैं, लेकिन अक्सर 30 से 50 साल की महिलाओं में ये अधिक देखी जाती है। ये गांठें अलग-अलग आकार की होती हैं। इनका आकार तब बढ़ता है जब एस्ट्रोजन का स्तर बढ़ने लगता है, जैसे गर्भावस्था के दौरान। इनका आकार तब घटने लगता है जब एस्ट्रोजन का स्तर गिरने लगता है, जैसे मेनोपॉज के बाद। बहुत सी महिलाओं को पता ही नहीं होता है कि उन्हें रसौली है, क्योंकि उनमें ऐसे कोई लक्षण ही नहीं होते हैं। हालांकि ज़्यादातर मामलों में यहाँ फाइब्रॉयड के कुछ प्रभावी घरेलू उपचार हम आपको बता दे रहे हैं, उसके बारे में जानकारी दे दे रहे हैं। ग्रीन टी, अध्ययनों से पता चला है कि नियमित रूप से ग्रीन टी पीने से फाइब्रॉयड को स्वाभाविक रूप से दूर किया जा सकता है। ग्रीन टी में पाया जाने वाला एपिगैलोकैटेचिन गैलेट नामक तत्व फाइब्रॉयड कोशिकाओं के विकास को रोकता है। इसके अलावा इस तत्व में एंटी इन्फ्लेमेटरी एवं एंटी प्रोलिफेरेशन और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं। ये फाइब्रॉयड के आकार को कम करने के अलावा नियमित रूप से दो से तीन कप ग्रीन टी पीने से फाइब्रॉयड के लक्षणों को प्रभावी ढंग से कम किया जा सकता है। इसके अलावा सिंहपर्णी, जी हाँ, लीवर के काम में खराबी आने से अधिक हार्मोन बनने से फाइब्रॉयड की समस्या हो सकती है। सिंहपर्णी फाइब्रॉयड के लिए सबसे अच्छे उपचारों में से एक है, जो लीवर को विषाक्त पदार्थों से मुक्त कर शरीर से अतिरिक्त एस्ट्रोजन को साफ करता है। इसे बनाने के लिए दो से तीन कप पानी लेकर उसमें सिंहपर्णी की जड़ की तीन चम्मच मिला करके इसे पंद्रह मिनट के लिए उबाल लें। फिर इसे हल्का ठंडा होने के लिए रख दें। इसे कम से कम तीन महीने के लिए दिन में तीन बार लें, आपको लाभ होगा। इसके बाद है दूध। अमेरिकन जर्नल ऑफ एपिडेमियोलॉजी में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार जो लोग दिन में चार या अधिक सर्विंग डेयरी उत्पाद लेते हैं, उनमें दिन में एक बार लेने वाले की तुलना में लगभग तीस प्रतिशत तक फाइब्रॉयड की कमी पाई जाती है। हालांकि इसका एकदम सही कारण अभी तक ज्ञात नहीं हो पाया है, लेकिन शोधकर्ताओं के अनुसार डेयरी उत्पादों में पाया जाने वाला कैल्शियम सेल के प्रसार को कम करने में मदद करता है। इसीलिए आपको अपने आहार में दूध और डेयरी उत्पादों को शामिल करना चाहिए।
इसके बाद है आंवला। एंटीऑक्सीडेंट गुणों के कारण आंवला फाइब्रॉइड और इसके लक्षणों के लिए एक उत्कृष्ट प्राकृतिक इलाज है। एक चम्मच आंवला पाउडर में एक चम्मच शहद मिलाकर नियमित रूप से हर सुबह खाली पेट लें। अच्छे परिणाम पाने के लिए कुछ महीने इस उपाय को नियमित रूप से करें। इसके बाद है एप्पल साइडर सिरका। एप्पल साइडर सिरका फाइब्रॉइड के लिए एक और प्रभावी घरेलू उपाय है। यह शरीर से विषाक्त पदार्थों को हटाकर और फैट लॉस को बढ़ावा देकर फाइब्रॉइड के लक्षणों को कम करने में सहायक होता है। हालांकि इस बात को लेकर कोई भी वैज्ञानिक सबूत नहीं है, लेकिन माना जाता है कि एप्पल साइडर सिरका फाइब्रॉइड ट्यूमर को हटाने में आपकी मदद कर सकता है। एप्पल साइडर एप्पल साइडर सिरका की एक चम्मच लेकर उसे एक ग्लास पानी में मिलाएं। नियमित रूप से इस मिश्रण का सेवन करें। इसके बाद है लहसुन का प्रयोग। लहसुन प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों के लिए जाना जाता है, जिसमें ट्यूमर और गर्भाशय फाइब्रॉइड के विकास को रोका जा सकता है। इस प्रकार एक व्यक्ति को तीन से पाँच लहसुन की लौंग खाने की सिफारिश की जाती है, यानी कि सलाह दी जाती है कि आप तीन से चार लहसुन की फांके को छील करके खा लीजिए कच्चा ही। अगर आपको इसका स्वाद और गंध समझ में नहीं आती तो आप इसे एक गिलास दूध के साथ ले सकते हैं। इसके अलावा दूध भी फाइब्रॉइड को कम करने में आपकी मदद करता है, इसलिए अगर दूध में आप लहसुन को उबाल करके लेते हैं तो ये और लाभकारी हो जाता है इस रोग के लिए। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।